हेलो दोस्तों, welcome to main point study. So आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर 6 class 10 का CIVICS का, जिसका नाम है पॉलिटिकल पार्टी। बहुत ही ज़्यादा ईजी चैप्टर है, ठीक है। चाहे कोई बंदा पढ़ा लिखा हो या ना हो, चाहे वो स्कूल गया हो चाहे ना गया हो, चाहे वो गांव में रहता हो शहर में, पर उसे पता होता है कि मेरे आसपास कौन सी political party है, ठीक है, मेरे एरिया में कौन सी political party जीती है, ठीक है। चाहे उसे डेमोक्रेसी के बारे में ना पढ़ा पता हो, कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में ना पता हो, इंस्टीट्यूशन के बारे में, जुडिशरी, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव के बारे में ना पता हो, पर उसे political party के बारे में तो ज़रूर पता होता है। अगर आप किसी से भी पूछोगे ना कि ये जो काम है ये गलत क्यों हो रहा है, तो वो political party पे ही ब्लेम लगाता है। तो मतलब हर बंदे को political party के बारे में तो पता ही होता है। ओके जी, तो यार ये चैप्टर बड़ा ख़तरनाक है, <laughs> ठीक है, मेरे लिए, आपके लिए तो बहुत ईजी है, बट एज अ टीचर मेरे लिए बड़ा ख़तरनाक है चैप्टर, क्योंकि मैं इसमें डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल लूँगा, तो आप बुरा मत मानना, ठीक है। मैं हर पार्टी का बहुत बड़ा प्रशंसक हूँ, आपको पता ही है। मैं आम आदमी पार्टी को भी सपोर्ट करता हूँ,
तो करना। परेशान हो गए हम लोग ढाई साल से, ये भी परेशान हो गए, हम भी परेशान हो गए, करो फिर।
मैं बीजेपी पार्टी को भी सपोर्ट करता हूँ
झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो।
और मैं कांग्रेस पार्टी को भी सपोर्ट करता हूँ, ठीक है। तो आपको पता चल गया मैं कितना बड़ा प्रशंसक हूँ political party का, तो अब बुरा मत मानना अगर मैं किसी का एग्जाम्पल लूँ तो, ठीक है जी। तो शुरू करते हैं हम चैप्टर। तो political party, सबसे पहले तो यार ये political party होती क्या है? Political party is a group of people who come together to contest election and hold power in the government. यानी political party क्या होती है, बेसिकली आपको पता ही है। political party क्या होती है, ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग होते हैं जो साथ में आते हैं, इलेक्शन लड़ते हैं और अपनी गवर्नमेंट बनाते हैं, ठीक है। अगर वो जीत जाते हैं तो उस political party की गवर्नमेंट बन जाती है। जैसे कि मान लो एग्जांपल देता हूँ, जैसे बीजेपी पार्टी है, अभी बीजेपी पार्टी ने क्या किया, इलेक्शन लड़ा, साथ आए थे और उन्होंने इलेक्शन लड़ा, इलेक्शन लड़ने के बाद वो जीते और आज उनकी गवर्नमेंट है, ठीक है। और ऐसे ही दिल्ली के अंदर क्या है, दिल्ली के अंदर किसकी गवर्नमेंट है, अभी आम आदमी पार्टी की गवर्नमेंट है, केजरीवाल जी की गवर्नमेंट है, तो उन्होंने भी सेम किया होगा, वो साथ आए होंगे, उन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया होगा, यानी इलेक्शन लड़ा होगा और अब वो जीत गए तो उनकी गवर्नमेंट बन गई, ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये जो political party है वो क्या करती है, वो लोगों को ललचाती है, वो लोगों को परसुएट करती है। कैसे परसुएट करती है? अपनी पॉलिसी से, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट political party है ना, डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसी निकालती है कि जी हम ये करेंगे, हम एजुकेशन अच्छा करेंगे, हम इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा करेंगे, ठीक है, हम बसेस फ्री करेंगे, हम ये फ्री करेंगे, हम ये फ्री करेंगे, हम ये सारी सारी चीज़ें करेंगे, ठीक है। वो क्या करते हैं, लोगों को ललचाते हैं और बताते हैं कि हमारी जो पॉलिसी है, हमारी जो पॉलिसी है वो दूसरों से कैसे अच्छी है, ठीक है। जैसे कि दिल्ली में अभी इलेक्शन हुए थे कुछ टाइम पहले सीएम के, ठीक है, तो बीजेपी पार्टी, आप पार्टी, कांग्रेस पार्टी, तीनों ने अपनी अपनी क्या निकाली, पॉलिसी वगैरह निकाली और उन्होंने ये बताया कि हमारी पॉलिसी दूसरे से कैसी अच्छी है, ठीक है। और उन्होंने लोगों को ये बोला कि हम चाहते हैं कि ये पॉलिसी इम्प्लीमेंट हो और उसके लिए हम इलेक्शन जीतना चाहते हैं, क्योंकि जब हम जीतेंगे तभी ये पॉलिसी इंप्लीमेंट कर पाएंगे, ठीक है जी। क्लियर हो गया आपको? हाँ जी। सो political party क्या करती है, लोगों को परसुएट करती है, अपनी पॉलिसी के बारे में बताती है कि हमारी पॉलिसी दूसरे से कैसी अच्छी है और हम उनको तभी इंप्लीमेंट कर पाएंगे जब हम जीत पाएंगे, और जीतने के लिए आपको हमको वोट देना पड़ेगा, ठीक है जी। ये क्लियर हो गया, बहुत ईजी था ये तो। अब political party में ना कितने टाइप के कंपोनेंट होते हैं, यानी कितने टाइप के लोग होते हैं, ठीक है जी। जैसे कि एक स्कूल में टीचर होता है, ठीक है, स-, मतलब नॉन टीचिंग स्टाफ होता है और बच्चे होते हैं, ठीक है। वैसी political party में कौन-कौन होता है? सबसे पहले तो political party में क्या होता है, लीडर्स होते हैं, बड़े-बड़े लीडर्स, ठीक है। जैसे कि मैं एग्जांपल देता हूँ, बीजेपी पार्टी में नरेंद्र मोदी जी, पीएम मोदी जी बोलना चाहिए मेरे को, ठीक है, और अमित शाह जी, ठीक है, और आम आदमी पार्टी में केजरीवाल जी हो गए, ठीक है, और दूसरी तरफ अगर हम वेस्ट बंगाल में देखें तो ममता बनर्जी जी, उनके नाम के आगे तो ऑटोमेटिकली जी लगा हुआ है, बट मैंने अपनी इच्छा से एक और जी लगा दिया। तो ये क्या है, ये लीडर है, ये बड़े-बड़े लीडर हैं, ठीक है। तो सबसे पहले political party में लीडर होते हैं, दूसरे लीडर, दूसरे होते हैं एक्टिव मेंबर। दूसरा जो कंपोनेंट होता है वो होता है एक्टिव मेंबर्स का, जिनको हम कार्यकर्ता कहते हैं, जो काम करते हैं ग्राउंड लेवल पे, ठीक है जी। समझ आ गया आपको? ये ग्राउंड लेवल पे काम करते हैं, अध्यक्ष वगैरह होते हैं, ठीक है, या दूसरों की मदद करते हैं, है ना। देखा होगा आपने कि ना जब भी कुछ, अ, सर्विसेज वगैरह आती है ना, तो ये बैठ के इलाके में बैठ के लोगों के नाम वगैरह भरते हैं, लोगों की हेल्प करने की ट्राई करते हैं। तो ये होता है एक्टिव मेंबर जो ग्राउंड पे रहकर काम करते हैं, ठीक है। और तीसरे होते हैं फॉलोवर्स। फॉलोवर्स क्या होते हैं, ये होते हैं वोटर, जो वोट देते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा एक पर्सन जो किसी political party से जुड़ा हुआ नहीं है बट वो सपोर्ट करता है, ठीक है। जैसे कि आपने देखा होगा अपने पड़ोस वाले अंकल को, उनका पॉलिटिक्स से कोई लेना देना नहीं है, उनका कोई रिश्तेदार पॉलिटिक्स में नहीं है, बट फिर भी वो कहते हैं कि हाँ जी बीजेपी अच्छी है, हाँ जी कांग्रेस अच्छी है, हाँ जी ये अच्छी है, हाँ जी ये अच्छी है, हाँ जी आम आदमी पार्टी अच्छी है, ठीक है। तो ये होते हैं फॉलोवर्स। अब है ना देखो, नॉर्मल जो लोग होते हैं ना, वो एक तरह से सोसाइटी जो होती है उसमें थोड़ी बहुत तो फीलिंग होती है, वो भी एक आम इंसान है, तो कहीं ना कहीं एक पार्टीसनशिप वाली फीलिंग आ जाती है। अभी पार्टीसनशिप क्या होता है, ये होता है जबरा फैन, ठीक है। पार्टीसन लोग होते हैं जबरा फैन। अब इसका मतलब क्या है, ध्यान से सुनना मेरी बात। एक पर्सन है, ठीक है, वो बहुत ही जबरा फैन है, मान लो कांग्रेस पार्टी का, ठीक है। अगर कांग्रेस पार्टी ने बाय चांस कुछ गलत भी कर दिया ना, तो फिर भी वो ये बोलेगा नहीं जी कांग्रेस पार्टी ने सही किया ये। तो ये होता है जबरा फैन, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं पार्टीसन, ठीक है। पार्टीसन वो लोग होते हैं A person is strongly committed to the party, यानी पार्टी की तरफ स्ट्रांगली कमिटेड है, ठीक है। ग्रुप और फैक्शन या कोई भी पार्टी की तरफ, ग्रुप और फैक्शन की तरफ पूरा का पूरा स्ट्रांगली कमिटेड है। Partisanship is marked by the tendency to take the side and inability to take the balance view on the issue. मतलब बैलेंस व्यू नहीं ले पाता, वो गलत को गलत नहीं बोल पाता, सही को सही नहीं बोल पाता, क्योंकि अब वो कांग्रेस का जबरा फैन है तो वो कांग्रेस की तारीफ करेगा। ऐसे ही कुछ बीजेपी में होते हैं, ऐसे ही कुछ आम आदमी पार्टी में होते हैं और ऐसे ही हर पार्टी में होते हैं। देखो एक बात तो आपको माननी पड़ेगी, चाहे कोई भी पार्टी हो, इंडिया में कोई भी पार्टी हो, हमेशा कभी ना कभी उसने कुछ ना कुछ गलत किया होता है, ठीक है। पर जो जबरे फ़ैन होते हैं ना, जो पार्टीसन होते हैं, वो उस चीज़ को भी सही स-, साबित करते हैं या उस चीज़ को भी डिफेंड करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो वो क्या होते हैं, बैलेंस व्यू नहीं ले पाते, ठीक है, क्योंकि वो भी एक नॉर्मल इंसान है। जैसे कि मान लो अगर इंडिया और पाकिस्तान का मैच हो रहा है, ठीक है, बाय चांस हम हार रहे हैं, ठीक है, फिर भी हम बोलेंगे कि नहीं जी इंडिया ही जीते, इंडिया ही जीते, इंडिया ही अच्छी है, चाहे, चाहे जैसे कि पाकिस्तान है, ठीक है, पाकिस्तान की क्रिकेट टीम हर बार हारती है, बट फिर भी उनमें घमंड है, क्यों? क्योंकि उनमें पार्टीसनशिप वाली फीलिंग है, है ना। तो वैसे ही कुछ लोग होते हैं जिनको, जिनकी मतलब जिनमें political party की तरफ से पार्टीसनशिप वाली फीलिंग होती है कि ये वाली political party मैं इस पर पूरा, पूरी तरीके से कमिटेड हूँ, ये कुछ गलत करती है सही करती है, मैं इसी के साथ हूँ, ठीक है। वो बैलेंस व्यू नहीं रख पाते, वो ये नहीं बोल पाते कि यार इस पार्टी ने कुछ गलत किया, ठीक है। मतलब अगर वो किसी political party को सपोर्ट करते हैं तो फिर वो उनकी गलत चीज़ को भी सही समझते हैं, ठीक है। ये होता है पार्टीसन और ये होती है पार्टीशनशिप वाली फीलिंग, ठीक है, याद रखना ये। I hope ये क्लियर हो गया और जबरा फैन से याद रख सकते हो आप इसको, ठीक है। ओके जी, अब हम देखते हैं कि function of political party, most important question, direct question आएगा आपके एग्जाम में 5 नंबर का, ठीक है जी। बहुत अच्छे से लर्न कर लो, अभी मेरे साथ साथ लर्न करो। सिंपल क्वेश्चन है कि political party करती क्या है, ठीक है, political party करती क्या है। देखो सबसे पहला काम तो political party क्या करती है, वो कंटेस्ट करती है इलेक्शन को, यानी इलेक्शन लड़ना काम होता है political party का, ठीक है। दूसरा काम होता है political party का, political parties put forward different policy and programme and the voter choose from them, ठीक है। यानी जो political party है वो डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसी रखती है, प्रोग्राम्स रखती है अपने वोटर्स के सामने। जैसे कि बीजेपी पार्टी अलग प्रोग्राम रखेगी, पॉलिसीज़ रखेगी, आम आदमी पार्टी अलग प्रोग्राम और पॉलिसी रखेगी, कांग्रेस पार्टी अलग प्रोग्राम पॉलिसी रखेगी, ममता बनर्जी की पार्टी अलग प्रोग्राम और पॉलिसी रखेगी, ठीक है। और वो लोगों को चॉइस देती है कि हाँ जी आप इसमें से चूज़ करो, ठीक है जी। और वो क्या करती है कि party reduce the vast number of opinion into the few basic position. अब देखो ऐसा तो नहीं है कि हर बंदे की डिमांड पूरी करी जा सके, है ना। तो जो बड़े-बड़े मुद्दे होते हैं ना उन पे बात करती है हर पार्टी, ठीक है। जैसे बीजेपी जो पार्टी है उसके कुछ और मुद्दे होंगे, जैसे आप पार्टी है उसके कुछ बड़े-बड़े मुद्दे होंगे, जैसे एजुकेशन को अच्छा करना है, हेल्थ सेक्टर को अच्छा करना है। तो ये उनके कुछ बड़े-बड़े, बड़े-बड़े व्यू होते हैं जिन पे वो सपोर्ट करती है, ठीक है जी, क्लियर हो गया। और एंड में जो भी ग-, जो भी political party जीतती है ना उसी के अकॉर्डिंग पॉलिसी बनती है, ठीक है। मेरे कहने का मतलब ये देखो लाइन लिखी हुई है, a government is expected to base its policy on the line take by the ruling party. Simple सीधी बात है, अगर Political Party का इलेक्शन हुआ, अभी देख लो 2019 के अंदर बीजेपी पार्टी जीती, तो बीजेपी पार्टी की जो जो पॉलिसी थी वही इंप्लीमेंट होगी। अगर कांग्रेस पार्टी जीतती तो कांग्रेस पार्टी की पॉलिसी इंप्लीमेंट होती, अगर आप पार्टी जीतती तो आप पार्टी की जो पॉलिसीज़ है वो इंप्लीमेंट होती। ठीक है जी, क्लियर हो गया। I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया है कि Political Party क्या करती है, डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसी रखती है लोगों के सामने और वोटर उसमें से चूज़ करते हैं। Political Party बहुत सारे जो ओपिनियन होते हैं ना उनको कुछ बेसिक पोजीशन में डाल देती है, मतलब बड़े-बड़े मुद्दों के बारे में बात करती है और उसको सपोर्ट करती है, और जो Political Party जीतती है उसी के हिसाब से क्या बनती है, पॉलिसी बनाई जाती है। ठीक है जी, क्लियर हो गया। ओके जी, नेक्स्ट है कि political party plays a decisive role in making law for the country. ठीक है, Political Party का बहुत बड़ा रोल होता है कानून बनाने में। जैसे कि आपको पता ही है कानून कहाँ बनते हैं, याद होगा नाइन्थ क्लास में अगर आपने मेरी वीडियो देखी होगी, अगर पढ़ा होगा तो, जो लॉ बनाने का काम होता है ना वो होता है लेजिस्लेचर का। और लेजिस्लेचर क्या होती है, लेजिस्लेटिव या लेजिस्लेचर जिसे आप कह सकते हो, लोकसभा और राज्यसभा। और लोकसभा और राज्यसभा में कौन बैठते हैं, Political Party के मेंबर बैठते हैं। ठीक है, जो कि वोट देते हैं, हाँ जी ये वाला लॉ पास होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो यानी कानून बनाने में भी उनका बहुत बड़ा रोल होता है। ओके जी, समझ आ गया आपको। और वो क्या करती है कि parties form and run government, when party win party recruit leader, train them and then make them minister to run the government in the way they want. जो भी Political Party जीत जाती है वो क्या करती है कि अपने कुछ, अ, पॉलिटिकल लीडर रिक्रूट करती है। जैसे कि मान लो अभी बीजेपी पार्टी जीती है, ठीक है, तो उन्होंने एजुकेशन मिनिस्टर, ठीक है, हमारा फाइनेंस मिनिस्टर, होम मिनिस्टर, ये मिनिस्टर, वो मिनिस्टर, सारे के सारे रिक्रूट किए हैं, है ना। तो आपको एक और बात बता दूँ, मान लो अगले पाँच साल बाद दोबारा इलेक्शन होता है और नहीं जीत पाती बीजेपी पार्टी और कांग्रेस पार्टी जीतती है, तो वो जितने भी लीडर होंगे ना, जो फाइनेंस मिनिस्टर, ये मिनिस्टर, वो मिनिस्टर, वो सारे चेंज हो जाएँगे। ठीक है जी, I hope आपको क्लियर हो गया हो। तो Political Party क्या होती है, parties form and run government. ठीक है, गवर्नमेंट वगैरह बनाती है Political Party. अगर वो जीत जाती है तो अपनी जो अपने जो लीडर होते हैं उनको रिक्रूट करती है, ठीक है, उनको ट्रेन करती है और उनको मिनिस्टर की पोस्ट देती है और अपने तरीके से रूल और रेगुलेशन और कंट्री को चलाती है, रन करती है। ठीक है जी, एक बार छोटा सा दोबारा से रिवाइज कर ले स्टार्टिंग से। Political Party क्या करती है, कंटेस्ट करती है इलेक्शन, डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसी और प्रोग्राम रखती है अपने लोगों के सामने, और डिसीजन मेकिंग में, लॉ मेकिंग में उनका, सॉरी, लॉ, लॉ मेकिंग में उनका बहुत बड़ा रोल होता है, लॉ बनाती है वो कंट्री के लिए। ठीक है, और साथ ही में अगर वो जीत जाती है तो अपने मिनिस्टर वगैरह रिक्रूट करती है, ठीक है, और अपने तरीके से गवर्नमेंट को रन करती है।
नेक्स्ट पॉइंट क्या है, those party that lose in the election. अब देखो जो जीती है उनका तो हमें पता चल गया, ठीक है, वो गवर्नमेंट बनाती है, अपनी, अपने पॉलिटिकल लीडर को रिक्रूट करने का काम करती है। पर जो हार जाती है ना वो भी एक बहुत बड़ा रोल निभाती है। वो रोल निभाती है रोल ऑफ अपोजिशन, यानी अपोजिशन के रूप में काम करती है, ठीक है। और वो क्या करती है, जो पार्टी जीती है ना, है ना, उसको क्रिटिसाइज़ करती है, उसके फेलियर को दिखाती है, उसकी रॉन्ग पॉलिसी को दिखाती है। जैसे कि मान लो अभी बीजेपी पार्टी है, अगर उसने कोई रॉन्ग पॉलिसी निकाली होगी, या जैसे कि अभी बोला जाता है कि जो डीमोनेटाइजेशन हुआ था, नोटबंदी हुई थी, अगर वो फेलियर है तो जो कांग्रेस पार्टी है, आप पार्टी, सारी की सारी पार्टी उनको अपोज करती है कि जी क्रिटिसाइज़ करती है कि आपने गलत पॉलिसी निकाली, ठीक है। तो समझ आ गया। तो यानी ऑपोजिशन का, जो पार्टी हार जाती है उनका भी बहुत बहुत बड़ा रोल होता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि parties shape public opinion, they raise highlight issues, party sometime also launch movement for the resolution and problem faced by the people. Political party क्या करती है, कभी-कभी लोगों के ओपिनियन को भी शेप करती है। मेरे कहने का मतलब, जैसे कि मान लो एक नॉर्मल पर्सन है, उसको किसी इशू के बारे में नहीं पता था, तो जो दूसरी पार्टी होती है वो उनको बताती है कि जी ये भी बहुत बड़ा मुद्दा है, इसके लिए भी आपको आवाज़ उठानी चाहिए, ठीक है। और जो political party होती है वो डिफरेंट डिफरेंट मुद्दे उठाती है, ठीक है, और कभी कभार कुछ मूवमेंट भी करती है। जैसे कि मान लो अभी मैं आपको बताता हूँ कि, अ, बहुत ज़्यादा प्राइजेस बढ़ गए थे, हाइक हो गए थे पेट्रोल वगैरह के, ठीक है, तो कांग्रेस पार्टी ने थोड़ा रेवोल्यूशन वगैरह, मतलब, अ, रोड पे आ गए थे, थोड़ा मार्चेस वगैरह मूवमेंट वगैरह लॉन्च कर रही थी वो, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, ये पब्लिक ओपिनियन को और बड़े-बड़े इश्यूज़ को भी हाईलाइट करते हैं, ठीक है, गवर्नमेंट के सामने। आई होप ये पॉइंट आपको समझ आ गया हो, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि political parties provide people access to the government machinery and the welfare scheme, ठीक है। ध्यान से सुनना, ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है और ये कभी ना कभी आपने अपनी लाइफ में करा होगा, ठीक है। देखो political parties क्या करती है, लोगों को एक्सेस भी देती है गवर्नमेंट पॉलिसी का, ठीक है, और गवर्नमेंट की स्कीम का। ध्यान से सुनना मेरी बात। जैसे कि मान लो अभी कोई गवर्नमेंट ने पॉलिसी निकाली कि जी हम है ना आपको, अ, जो भी किसान है, जो भी फार्मर है, उनके अकाउंट में इतने इतने पैसे डालेंगे। अब जो फार्मर है वो गरीब है, ठीक है, उसको थोड़ा डर लगता है, अ, जो बड़े-बड़े ऑफिस में, गवर्नमेंट के ऑफिस में जाने में डर लगता है, तो वो क्या करता है कि अपने पॉलिटिकल लीडर के पास जाता है, जो उसके पास में पॉलिटिकल लीडर जाता है उनके पास जाता है और उनको बोलता है कि जी ये, ये दिक्कत है, ठीक है, तो वो उनकी हेल्प करते हैं, जो <laughs> ये सही नहीं है, मतलब ये इनडायरेक्ट वे हो गया, थोड़ा अप्रोच वगैरह वाला सिस्टम हो गया, बट ऐसा होता है। ऑर्डिनरी जो सिटीज़न है ना, उसको ये आसान लगता है कि वो अपने पॉलिटिकल लीडर के पास जाए देन द गवर्नमेंट ऑफिस, यानी गवर्नमेंट के ऑफिस में जाने में थोड़ा डर लगता है, ठीक है, बड़े-बड़े ऑफिसर से बात करने में, I S, I P S, D G P, इनसे थोड़ा बात करने में उनको हेजिटेशन होती है, ठीक है, बट वो पॉलिटिकल लीडर से आराम से बात कर लेते हैं और अपनी नीड वगैरह बता देते हैं, ठीक है। तो यही होता है कि जो पॉलिटिकल लीडर होते हैं ना, वो क्या करते हैं, लोगों को एक्सेस भी दिलवाते हैं गवर्नमेंट मशीनरी और वेलफेयर स्कीम का। कोई भी स्कीम आती है ना, तो सबसे पहले आपने देखा होगा जो भी पॉलिटिकल लीडर है ना, उनके ऑफिस के बाहर है ना वो लग जाता है, और जो उनके वर्कर होते हैं ना, वर्कर मतलब पार्टी वर्कर जिनको कहते हैं, ठीक है, वो भी बताते हैं उस स्कीम के बारे में जिससे लोग जान पाए, ठीक है। तो ये भी एक बहुत बड़ा रोल निभाती है political party. आई होप ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया हो। मतलब बेसिकली क्या होती है, political party एक्सेस प्रोवाइड करती है गवर्नमेंट मशीनरी और वेलफेयर स्कीम का, क्योंकि आपको पता है बहुत सारी जो स्कीम होती है गवर्नमेंट की वो आ जाती है और चली जाती है, पता भी नहीं चलता। तो जो political party होती है ना उन स्कीम के बारे में नॉर्मल लोगों को बताती है, क्योंकि नॉर्मल लोग कभी ना कभी गवर्नमेंट ऑफिस में जाने में थोड़ा हिचकिचाते हैं, तो जो political party है उनकी हेल्प करती है, ठीक है, उन वेलफेयर स्कीम के बारे में बताती है और वो वेलफेयर स्कीम वो कैसे ऑप्ट कर सकते हैं, ठीक है, अवेल कर सकते हैं, उसके बारे में बताती है, ठीक है। तो मतलब पार्टी जो होती है प्रोवाइड करती है people access to the government machinery and the welfare scheme. जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे आपने पहचान पत्र सुना होगा, आइडेंटिटी कार्ड जो होता है, वोटर आईडी कार्ड होता है, ठीक है, वो वैसे गवर्नमेंट ऑफिस में बनता है, ठीक है, बट आपने देखा होगा बहुत सारे जो पॉलिटिकल लीडर होते हैं वो भी वोटर आईडी कार्ड बनवाते हैं, ठीक है, जब भी इलेक्शन वगैरह आ जाते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि वो लोगों की हेल्प करते हैं कि जी वोटर आईडी कार्ड बनवा लो, ठीक है, क्योंकि जो नॉर्मल लोग होते हैं वो थोड़ा ऑफिस में जाने में थोड़ा हिचकिचाते हैं, ठीक है जी। आई होप ये आपको क्लियर हो गया हो। ओके जी, नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे नेसेसिटी ऑफ political party. मतलब political party की ज़रूरत क्या है। एक जो सारी की सारी ज़रूरत थी ये तो हमें पता चल गई, मतलब यही सारी की सारी ज़रूरत थी, यानी जो फंक्शन थे वही political party की ज़रूरत भी है, ठीक है। हमें political party की ज़रूरत क्यों है? इन सारी की सारी वजह से, क्योंकि इलेक्शन कंटेस्ट करते हैं, प्रोग्राम वगैरह, ये सारी की सारी चीज़ें थी। पर political party की क्या ज़रूरत है, मतलब इंडिपेंडेंट क्यों नहीं हो सकते सारे के सारे जितने भी बंदे हैं वो इंडिपेंडेंट इलेक्शन क्यों नहीं लड़ सकते? क्यों बीजेपी, क्यों कांग्रेस, क्यों आपकी ज़रूरत है, क्यों सारे के सारे इंडिपेंडेंट नहीं लड़ते? देखो अगर सारे के सारे इंडिपेंडेंट लड़ेंगे ना तो कोई भी मेजर पॉलिसी बन ही नहीं पाएगी कंट्री के लिए, ठीक है। देखो मान लो सारे के सारे इंडिपेंडेंट लड़ रहे हैं, ठीक है, तो कोई भी बंदा ये नहीं चाहेगा कि कोई दूसरा कैंडिडेट आके अपनी पॉलिसी को रखे, ठीक है। अभी जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, गवर्नमेंट ने अभी एनईपी निकाली है, NEP 2020, national education policy 2020 निकाली है। तो अगर सारे के सारे इंडिपेंडेंट होते तो क्या कोई भी पॉलिटिकल लीडर, कोई भी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव इतना दम रखता कि हाँ वो सबके सामने, मतलब उससे कोई बिलोंग ना करता, वो इंडिपेंडेंट हो और आके इतनी बड़ी पॉलिसी सामने रखता? ना तो कोई इनिशिएट करता और ना ही अगर वो इनिशिएट भी करता तो उसकी पॉलिसी बहुत ही कम इंप्लीमेंट होती, चांस एकदम वन परसेंट रहता, ठीक है। और सारे के सारे जितने भी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होते हैं ना वो सिर्फ और सिर्फ अपने इलाके तक अकाउंटेबल होते हैं कि जी हमें नहीं पता कंट्री कैसे रन होगी नहीं होगी, हम तो सिर्फ अपने इलाके का देखेंगे, अगर सारे के सारे इंडिपेंडेंट होते, ठीक है। और कोई भी ये नहीं बताता, कोई भी इस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होता कि कंट्री कैसे रन की जाएगी। पर हमारी कंट्री में अब political party और political party क्या होती है, आपने देखा होगा कि आप पार्टी में जितने भी लीडर होते हैं जितने भी लीडर होते हैं उन सबकी सोच एक जैसी होती है, ठीक है। मतलब मुद्दा जो होता है उन पर उन सबकी एक ही राय होती है। बीजेपी भी सेम है, कांग्रेस में, हर Political Party में भी जितने भी लोग होते हैं ना, मोस्टली उन सबकी राय जो होती है एक समान होती है, ठीक है। तो वो जो भी पॉलिसी लेकर आते हैं ना, उन पे उन सबकी एक राय होती है और मेजर पॉलिसी का डिसीजन लेना आसान होता है। जैसे कि मान लो भी बीजेपी पार्टी जीती हुई है, ज़्यादातर जो लीडर है वो सारे के सारे बीजेपी पार्टी से हैं, लोकसभा और राज्यसभा में बैठे हुए हैं। तो अगर वो एनईपी लेकर आए हैं तो उनको पता है कि ज़्यादातर जो लीडर हैं वो बीजेपी के हैं और वो एनईपी को लागू करेंगे, ठीक है, वो उसके फेवर में ही वोट देंगे। तो इसलिए बड़ी बड़ी पॉलिसी बन पाती है। मान लो अगर बीजेपी इलेक्शन ना जीतती, कोई भी इलेक्शन ना जीतता, सारे के सारे इंडिपेंडेंट चूज़ करके लोकसभा में बैठे होते, तो कभी भी इतना बड़ा डिसीजन लिया ही नहीं जाता, कोई भी बड़े डिसीजन नहीं ले पाती अगर Political Party नहीं होती थी और सारे इंडिपेंडेंट लड़ते तो, ठीक है। I hope ये वाला टॉपिक आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया हो, ठीक है। ओके, तो वही है कि we need political party because they perform all the function given above, यानी ये सारे के सारे जो Political Party के मैंने फंक्शन बताए थे ना, इसलिए ही हमें Political Party की ज़रूरत होती है। क्यों? क्योंकि ये इलेक्शन कंटेस्ट करती है, पॉलिसी वगैरह, ये तो है ही, इसके अलावा भी कुछ पॉइंट है, ठीक है। क्या क्या है कि it is directly link to the emergence of representative democracy, यानी रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी को बढ़ावा देती है, ठीक है, ये Political Party है ना, लोगों के अलग अलग व्यूज़ को रिप्रेजेंट करती है, ठीक है। हर बंदा जो चुना आता है वो अप-, चुनावा होता है, वो अपने एरिया से चुनावा होता है और अपने एरिया को रिप्रेजेंट करता है, तो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी एमर्ज होती है इससे। नेक्स्ट पॉइंट है कि political party helps in representating, uh, representing different views on the various issue to the government, यानी जो Political Party होती है वो different different major major issues बता पाती है जो गवर्नमेंट में पॉलिटिकल, जैसे कि अभी कांग्रेस है, ठीक है, कांग-, कांग्रेस जीती नहीं है, ना ही आप पार्टी जीती है लोकसभा का इलेक्शन, ठीक है। तो वो क्या करती है, बहुत अलग-अलग चीज़ें जो इश्यूज़ होते हैं वो गवर्नमेंट को बताती है कि जी ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, ठीक है जी, ओके। जैसे कि आपको मैं एक एग्जांपल भी दे देता हूँ। मैंने अभी ना कुछ टाइम पहले लोकसभा में एक स्पीच सुनी थी, एक रिप्रेजेंटेटिव थे पंजाब से आए हुए थे, उन्होंने एक इशू रेस किया था जो कि अच्छा है और मेरे को लगता है आपको बताना चाहिए। उन्होंने ये बोला था कि जो हमारे फ्रीडम फाइटर थे, शहीद भगत सिंह हो गए और भी बहुत सारे लीडर हो गए, उनकी फैमिली को कुछ कंपनसेशन वगैरह देना चाहिए और उनकी हेल्प करनी चाहिए क्योंकि उनकी बहुत प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, तो वो ठीक है। तो ये एक अच्छा इशू था। तो ऐसे ही बहुत सारे जो इश्यूज़ होते हैं, वेरियस इश्यूज़ होते हैं, वो गवर्नमेंट को बताने का काम करते हैं, ठीक है। बेशक वो जो, अ, मैंने बताया जो पंजाब से आए थे वो बीजेपी पार्टी से नहीं थे, बट वो बीजेपी के पार्टी के सामने अपनी डिमांड्स वगैरह, अपने व्यूज़ वगैरह, अपने इश्यूज़ वगैरह रख रहे थे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है द दे ब्रिंग, दे है ये, they bring various representative together so that responsible government could be form. वो अलग-अलग टाइप के लोग, ठीक है, अलग-अलग सोच के लोग एक साथ लाते हैं। जैसे कि बीजेपी का एग्जांपल देता हूँ मैं, कांग्रेस का, बीजेपी का, आपका, आप देखोगे ना उसमें अलग-अलग टाइप के लोग हैं, अलग-अलग धर्म के लोग हैं, अलग-अलग कल्चर के लोग हैं। क्योंकि बीजेपी अभी जीती है और उसमें बहुत सारे रिप्रेजेंटेटिव है, तो मैं इसलिए उसका एग्जाम्पल ले रहा हूँ। देखो हर स्टेट से बीजेपी में लीडर चुने हुए हैं, ठीक है, उन सबका अलग कल्चर है, उन सबका अलग धर्म है, उन सबकी अलग सोच है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट बन पाएगी और एक ऐसी गवर्नमेंट बन पाएगी जो सबके अच्छे के लिए काम करे, ठीक है। चाहे वो कांग्रेस पार्टी जीतती, चाहे वो आप पार्टी जीतती, क्योंकि आप पार्टी में भी सारे की सारी स्टेट के लोग हैं कुछ ना कुछ, वैसी कांग्रेस पार्टी में। तो इससे क्या होता है कि political party से क्या होते हैं, अलग अलग व्यूज़ जो होते हैं वो आ पाते हैं और सारे के सारे अलग अलग रिप्रेजेंटेटिव आ पाते हैं। इससे जो गवर्नमेंट बनती है ना वो एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट बनती है। और political party क्या होती है, they worked as a mechanism to support, restrain the government, make policy, justify और अपोज देम। यानी है ना, political party क्या करती है कि एक ऐसा मैकेनिज्म प्रोवाइड करती है कि सपोर्ट भी करती है गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट को रिस्ट्रेन भी करती है, पॉलिसी भी बनाती है, जस्टिफाई भी करती है और उस पॉलिसी को अपोज भी करती है। सारा काम होता है ना political party का। देखो सपोर्ट कैसे करती है, अगर आप बीजेपी पार्टी को सपोर्ट कर रहे हो तो बीजेपी पार्टी को आप सपोर्ट करोगे, मतलब मान लो कोई पार्टी है, छोटी पार्टी है जिसने बीजेपी पार्टी को सपोर्ट किया तो बीजेपी पार्टी के बारे में अच्छा बोलेगा, ठीक है। कोई पार्टी है जो बीजेपी पार्टी को सपोर्ट नहीं कर रही जैसे कांग्रेस, तो वो उनकी जो गलतियां वो उनको दिखाएगा, ठीक है। और जो पार्टी जीती है वो पॉलिसी वगैरह बनाएगी, ठीक है, और उसको जस्टिफाई करेगी कि हाँ जो हमने किया है वो सही किया है। और कुछ पार्टी ऐसी भी है जो अपोज करेगी। तो मतलब political party के सारे काम होते हैं, सपोर्ट करना, रीस्ट्रेन करना, पॉलिसी बनाना, उसको जस्टिफाई करना, अपोज करना, ये काम होते हैं, ठीक है। बेसिकली वैसे तो फंक्शन में ही आ जाते हैं, ठीक है। तो याद रखना बेसिकली अगर आपको फंक्शन का क्वेश्चन आए तो आपको यही लिखना है, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम करने वाले हैं वो ये है कि how many party should we have, हमारे पास कितनी पार्टी है और क्या जितनी पार्टी इंडिया में है क्या सब कंट्रियों में भी इतनी पार्टी होती है। मेरे कहने का मतलब क्या मैं पार्टी बना सकता हूँ, सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। अगर मेरे को अपनी political party बनानी होगी तो मैं क्या करूँगा, मैं आपको बता दूँ किसी भी बंदे को अगर अपनी political party बनानी है ना तो उसको इलेक्शन कमीशन से रजिस्टर करवाना पड़ता है, ठीक है। मैं ऐसे ही सौ बंदे लेकर इलेक्शन नहीं लड़ सकता, ठीक है। जिस भी बंदे को अपनी पार्टी बनानी है उसको पहले इलेक्शन कमीशन से रजिस्टर करवाना पड़ेगा, ठीक है। और अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो इंडिया में ऑलमोस्ट 750 से ज़्यादा political parties हैं जो रजिस्टर है इलेक्शन कमीशन में, ओके जी। But not all the party are serious contender in the election. Usually only handful of the parties are effectively in the race to win election to form the government. आपने क्या साढ़े सात सौ से जितनी साढ़े सात सौ मैंने पार्टी बताई है, क्या आपको सबके नाम याद है? बिल्कुल नहीं। आपको ढंग से दस पार्टियों के नाम याद होंगे, क्योंकि दस पार्टी ही जीतती है, उन्हीं को ज़्यादातर पावर मिलती है और वही सीरियस कंटेंडर होते हैं, बाकी के पास तो सीट्स भी नहीं आती, ठीक है। तो हमारी कंट्री के अंदर पार्टी तो बहुत सारी है, ठीक है, पर जो जीतती है वो बहुत ही कम जीतती है, ठीक है, मतलब कुछ ही सीरियस कंटेंडर है। और किसी भी political party को अगर मतलब रजिस्टर होना है तो उसे इलेक्शन कमीशन से परमिशन लेनी पड़ेगी। मतलब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में जब वो political party रजिस्टर होगी तभी वो एक ऑफिशियल political party कहलाएगी, ठीक है जी, क्लियर हो गया। अब क्वेश्चन ये आता है कि क्या सर हमारी कंट्री में 750 political party है, मतलब हमारी कंट्री में मल्टी पार्टी सिस्टम है। मल्टी पार्टी सिस्टम का मतलब वो कंट्री जिसमें बहुत सारी political party होती है, ठीक है, उसको मल्टी पार्टी सिस्टम कहते हैं। तो क्या जैसे हमारी कंट्री में बहुत सारी political party के सब कंट्री में ऐसा ही तो होता है? नहीं, सब कंट्री में ऐसा नहीं होता। देखो There are three type of party system a country can have. तीन टाइप का पार्टी सिस्टम होता है। पहला तो है वन पार्टी सिस्टम, ठीक है। वन पार्टी सिस्टम क्या होता है कि only one party is allowed to control and run the government, these are called one party system, जो कि चाइना में है। मैं आपको बता दूं चाइना में कम्युनिस्ट पार्टी आपको पता ही है, ठीक है, वही एक पार्टी है, उसके अलावा कोई Political Party नहीं है, ठीक है। और वही क्या करती है, हमेशा जीतती है, बट उसके जो लीडर होते हैं वो बदलते रहते हैं, ठीक है। अभी कोई और लीडर है, फिर कोई और लीडर बन जाएगा, ठीक है। पर वहाँ पर जो पार्टी है वो एक ही मेजर पार्टी है, ठीक है, और वही उसी की हमेशा गवर्नमेंट बनती है। पर डेमोक्रेटिकली वो एक अच्छा ऑप्शन नहीं है। आपको पता है ना कि देखो एक ही पार्टी अगर बार बार जीतती है, ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है वो लोगों के तरफ अकाउंटेबल नहीं होगी, ठीक है। वो लोगों की कोई भी उम्मीदें पूरी नहीं करेगी, क्योंकि उसको पता ही है मैं ही एक अकेली पार्टी हूँ, लोग वोट देंगे भी तो किसको, हमको ही वोट देंगे, तो इसलिए वो लोगों के वेलफेयर के लिए काम नहीं करेगी। और डेमोक्रेसी का मतलब होता है जहाँ पर ऑप्शन होते हैं, बट वन पार्टी सिस्टम जब है तो ऑप्शन क्या होगा? क्या चाइना के लोग किसी और Political Party को वोट दे सकते हैं? नहीं दे सकते, क्योंकि और कोई Political Party है ही नहीं। तो जो वन पार्टी सिस्टम होता है वो एक डेमोक्रेटिक ऑप्शन नहीं होता। एक मार्क्स में क्वेश्चन आता है कि कौन सा पॉलिटिकल सिस्टम या कौन सा पार्टी सिस्टम जो है वो डेमोक्रेटिक ऑप्शन नहीं है, वो है वन पार्टी सिस्टम, जिसका एग्जाम्पल है चाइना। वन पार्टी सिस्टम का मतलब होता है जहाँ पर एक ही Political Party को अलाउ होता है इलेक्शन लड़ना और गवर्नमेंट को रन करना, ठीक है जी, क्लियर हो गया। एग्जाम्पल याद रखना इसका चाइना। नेक्स्ट है कि two party system. Two party system में क्या होता है, पार्टी तो बहुत सारी होती है, मतलब कंट्री में कुछ और भी पार्टी होती है, बट जो बड़ी पार्टी होती है, मेन पार्टी होती है, वो दो ही होती है, ठीक है। जो पावर होती है ना वो इन दो पार्टी के बीच में ही बदलती रहती है, ठीक है। In some country power usually change between two main parties, ठीक है। मतलब टू पार्टी सिस्टम में क्या होता है, पावर जो होती है वो दो मेन पार्टी में ही बदलती रहती है। Several other parties may exist, contest election, win few seats, but only two main parties have serious chance to winning the majority of the seat to form the government. मतलब टू पार्टी सिस्टम में क्या होता है, पार्टी तो होती है बहुत सारी, इलेक्शन भी लड़ती है और कुछ जीतती भी है, एक दो सीटें जीतती भी है, पर जो पावर होती है वो दो मेन पार्टी के पास ही रहती है। मेरे कहने का मतलब हमें ये कंफर्म होता है कि जी टू पार्टी सिस्टम में अगर इलेक्शन हुआ तो गवर्नमेंट है ना इन दोनों पार्टी की ही बनेगी, ये पहले से ही कंफर्म होता है, क्योंकि यही दो मेजर कंटेंडर होते हैं, ठीक है जी। जैसे कि यूएस में भी टू पार्टी सिस्टम है, ठीक है, और यूके में भी टू पार्टी सिस्टम है, ठीक है। यूएस का मैं आपको बता देता हूँ, दो बहुत बड़ी बड़ी पार्टी है, डेमोक्रेटिक पार्टी और रिपब्लिकन पार्टी। यूके का आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, ठीक है जी, आपको पता होना चाहिए। अब एक और बात मैं आपको बता दूँ, जैसे कि मैंने यूएस में बताया, ठीक है, यूएसए में लोगों को एक बात तो कंफर्म होती है कि या तो डेमोक्रेटिक पार्टी जीतेगी या रिपब्लिकन पार्टी जीतेगी। और भी बहुत सारी पार्टी होती है जो कि एक दो सीटें जीतती है, बट जो कंपटीशन होता है वो इन्हीं दो मेजर पार्टी में होता है। ठीक है जी, आई होप ये आपको क्लियर हो गया हो। अब हम बात करने वाले नेक्स्ट पार्टी सिस्टम के बारे में, that is multi party system. तो वन पार्टी सिस्टम समझ चुके हैं जहाँ पर एक ही पॉलिटिकल पार्टी हो। टू पार्टी सिस्टम समझ चुके हैं जिसमें वैसे तो बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी हो, बट जो मेन पावर है, ठीक है, वो दो ही पॉलिटिकल पार्टी के इर्द गिर्द घूमती रहती है। ठीक है, मतलब कभी एक political parties जीतती है, दो ही मेन पावर होती है, कभी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी जीतती है। जिससे हमें एक एग्जांपल देखा था हमने यूएसए का, डेमोक्रेटिक पार्टी और रिपब्लिकन पार्टी। कभी डेमोक्रेटिक पार्टी के पास पावर आ जाती है, कभी रिपब्लिकन पार्टी के पास पावर हो जाती है। अब हम बात करते हैं मल्टी पार्टी सिस्टम के बारे में। मल्टी पार्टी सिस्टम में क्या होता है, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी होती है, ठीक है, वो कॉम्पीट करती है इलेक्शन के अंदर, और दो से ज़्यादा पार्टी के पास रीजनेबल चांस होता है कि वो पावर में आ सके और जीत सके। ठीक है, जैसे कि अगर मैंने आपको यूएसए का एग्जांपल दिया था, हमारा टू पार्टी सिस्टम था, तो डेमोक्रेटिक पार्टी या रिपब्लिकन पार्टी यही रहता है। पर जो मल्टी पार्टी सिस्टम में होता है ये कंफर्म नहीं होता कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी जीतेगी, दो या दो से ज़्यादा पार्टी का चांस होता है इलेक्शन जीतने का। ठीक है, मतलब यहाँ तो जैसे दिल्ली के अंदर बात करते हैं, कौन सी कांग्रेस भी जीत सकती थी, बीजेपी भी, आप भी, और भी बहुत सारी पार्टी जीत सकती थी। ठीक है, तो सब पार्टी का रीजनेबल चांस था। हम ये नहीं कह सकते कि जी कांग्रेस जीतेगा बीजेपी, ये कंफर्म नहीं था। ठीक है, और आप जीती, तो ऐसे मतलब कंफर्म नहीं होता ना, जिस पार्टी सिस्टम में ये कंफर्म नहीं होता कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी जीतेगी, दो या दो से ज़्यादा पार्टी का चांस होता है इलेक्शन जीतने का और पावर में आने का, तो उसे ही कहते हैं हम मल्टी पार्टी सिस्टम। ठीक है, देखो मल्टी पार्टी सिस्टम में क्या होता है, या तो वो अकेले जीत सकती है या वो अलायंस बना सकती है। ठीक है, आप ध्यान से सुनना मेरे कहने का मतलब क्या है। 2014 में कौन जीता, मैं आपसे पूछूंगा ना कौन जीता, तो आप बोलोगे सर बीजेपी जीती 2014 में, पर नहीं, बीजेपी नहीं जीती, जीता अलायंस। मेरे कहने का मतलब क्या है, अगर आपको इंडिया में अपनी गवर्नमेंट बनानी है ना, तो आपको कम से कम जो सीटें चाहिए होती है वो चाहिए होती है 272 सीटें चाहिए होती है एटलीस्ट अपनी गवर्नमेंट बनाने के लिए। बट बीजेपी के पास टोटल 272 नहीं थी, उसके पास कम थी। तो बीजेपी पार्टी ने क्या किया, बहुत सारी छोटी छोटी जो रीजनल पार्टी होती है ना उनको अपने साथ मिला दिया, जैसे शिवसेना को साथ मिला लिया और भी बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी को अपने साथ मिला दिया और एक अलायंस बनाया, ठीक है, जिसको हम कहते हैं कोलिजन गवर्नमेंट। ठीक है, when two or more parties come together and form government is called coalition. Coalition बनाया और उस कोलिजन का नाम रखा बीजेपी ने एनडीए, ठीक है, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। और नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस में बड़ी पार्टी कौन थी, बीजेपी। ठीक है, वैसे एक कांग्रेस का भी अलायंस है, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस। ठीक है, 2004 में भी क्या हुआ था कि कांग्रेस पार्टी को भी 272 सीटें नहीं मिली थी, तो उसने भी बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी को अपने साथ मिलाया था और एक अलायंस बनाया था जिसको यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस कहते हैं। ठीक है, और भी एक लेफ्ट फ्रंट है। आई होप ये वाला क्लियर हो गया हो आपको। ठीक है जी, तो one party system, two party system और मल्टी पार्टी सिस्टम आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया। ओके, अब क्वेश्चन ये आता है कि which party system is better, और हाँ मल्टी पार्टी सिस्टम का एग्जाम्पल इंडिया है तो आपको पता ही चल गया है। अब क्वेश्चन ये आता है कि which party system is better, one party system अच्छा है, टू पार्टी सिस्टम अच्छा है या मल्टी पार्टी सिस्टम आंसर अच्छा है। The answer is no party system is ideal. कोई भी पार्टी सिस्टम अच्छा नहीं है, वो उस कंट्री पर डिपेंड करता है, उस कंट्री की सिचुएशंस पर डिपेंड करता है, ठीक है, ओके। और अगर हम पार्टी सिस्टम बदलना चाहे तो क्या हम बदल सकते हैं? मतलब आज टू पार्टी सिस्टम है मान लो यूएसए में, तो क्या अगले ही दिन मल्टी पार्टी सिस्टम में चेंज किया जा सकता है उसको? नहीं, ठीक है। पार्टी सिस्टम जो है वो बहुत अलग-अलग चीज़ों पर निर्भर करता है, ठीक है। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको कोई कंट्री चूज़ करे, ठीक है। ये बहुत ही लंबा टाइम लगाती है इवॉल्व होने में, depending on the nature of the society, ठीक है। सोशल चेंज क्या आ रहा है, रीजनल डिवीजन क्या है, हिस्ट्री क्या है पॉलिटिक्स की, उस पर डिपेंड करता है। और ऑब्वियसली बात है इलेक्शन कमीशन का सिस्टम क्या है, उस चीज़ों पर डिपेंड करता है कि एक पार्टी सिस्टम कैसा होगा एक कंट्री के अंदर। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। एक टाइम था 1947 में, आपको पता है एक ही पार्टी थी, ठीक है, एक मेजर पार्टी थी जिसका नाम था कांग्रेस, ठीक है। बहुत टाइम तक उसी की गवर्नमेंट रही, तो हम कह सकते थे कि वो एक टाइम था जब एक वन पार्टी सिस्टम था इंडिया के अंदर, ठीक है। बट धीरे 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 बहुत सारी political parties आ गई और अब मल्टी पार्टी सिस्टम है हमारे इंडिया के अंदर, ठीक है। ये आपको क्लियर हो गया ना। तो क्या किसी पॉलिटिकल लीडर ने चेंज किया कि जी नहीं अब हमारी कंट्री में मल्टी पार्टी सिस्टम आएगा, है ना? ऐसा तो किसी ने नहीं किया, ना ही कोई इससे रिलेटेड लॉ आया कि जी मल्टी पार्टी सिस्टम होगा, ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। हमारी कंट्री में पहले भी मल्टी पार्टी सिस्टम का रूल था कि मल्टी पार्टी सिस्टम अगर कोई दूसरा पॉलिटिकल लीडर लड़ना चाहे तो लड़ सकता है इलेक्शन, ठीक है। पर ये जो कंडीशन है पार्टी सिस्टम का, ये कोई कंट्री डिसाइड नहीं करती, कंट्री के लोग डिसाइड नहीं करते, ये धीरे धीरे इवॉल्व होती है। एक टाइम था जैसे मैं बता चुका हूँ जब वन पार्टी सिस्टम था एक तरह से इंडिया के अंदर, बट अब बहुत सारी political parties है तो मल्टी पार्टी सिस्टम है। जो अमेरिका का है, जैसे अमेरिका के अंदर क्या है, टू पार्टी सिस्टम है, तो क्या पता वो चेंज हो जाए टाइम के साथ, बहुत लंबा समय लगेगा, ठीक है, पर वो चेंज हो सकता है, है ना, कि सोसाइटी में क्या चेंज आ रहा है, सोशल चेंज क्या है, रीजनल डिवीजन क्या है, हिस्ट्री कैसी है पॉलिटिक्स की, ठीक है, सिस्टम कैसा है इलेक्शन का, इन सारी की सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है वहाँ का सिस्टम। ओके जी, आई होप आपको ये मल्टी पार्टी सिस्टम क्लियर हो गया हो, ठीक है। देखो यार, इस वाले पार्ट में, मतलब इस वाले चैप्टर में मैंने बहुत सारी political parties का नाम लिया है, तो आप <laughs> अगर किसी political parties के पार्टीसन हो, पता है ना आपको पार्टीसन क्या होता है, जबरा फ़ैन हो, तो आप बुरा मत मानना, ठीक है। चाहे आप किसी भी political party से बिलोंग करते हो, मैंने किसी भी वीडियो में, ठीक है, किसी भी चैप्टर की वीडियो में आप मेरे मुंह से किसी भी political parties का नाम नहीं सुनोगे, वो सिर्फ इस चैप्टर के लिए है, मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए किसी political parties का नाम लिया। दो तीन क्लिप भी लगाई होगी बीच में, किसी को बुरा लगे तो I am really sorry, but कोई ऐसा इंटेंशन नहीं है कि आपको थोड़ा अलग फील हो या गलत फील हो, ठीक है यार।
सो वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर करना यार, क्योंकि मैंने देखा है कि बच्चे देखते हैं उनको अच्छी लगती है, बिल्कुल एंड तक वीडियो देखते हैं, दूसरे चैनल को सब्सक्राइब भी करते हैं। आपको पता ही है कि दूसरा चैनल भी बना रखा है मैंने, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा होगा, उसको भी सब्सक्राइब करना, ठीक है। बहुत जल्दी उस पर भी थाउजेंड होने वाले हैं, तो थैंक यू सो मच यार, ठीक है। उसका नेम भी सोच लिया मैंने, तो आप जाओगे तो आपको नेम पता चल जाएगा। पहले 1947 था, अब चेंज कर चुका हूँ मैं उसका नेम। तो आप नेम देखकर बताना कि कैसा नेम है, कुछ सजेशन हो कि सर नहीं ये रखो ये रखो, तो वो भी आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। तो वीडियो को शेयर ज़रूर करा करो यार, ठीक है, क्योंकि ऐसी हमारी फैमिली बड़ी होगी, ठीक है। और जैसे कि अभी मैं पीपीटी के साथ समझा रहा हूँ या पीडीएफ के साथ समझा रहा हूँ, एक टाइम ऐसा आएगा जब मैं भी आ, मतलब वाइट बोर्ड एनिमेशन से या इंटरेक्टिव बोर्ड से, आपको पता ही है, स्मार्ट बोर्ड से समझाऊंगा, फेस टू फेस, समझ रहे हो, लाइव क्लासेस वगैरह होगी, तो इसके लिए थोड़ी फैमिली बड़ी होनी चाहिए, ठीक है। तो एक बार फैमिली बड़ी हो जाए हमारी, तो उसके बाद हम ये सारा का सारा करेंगे। आई होप कि थोड़ी अच्छी खासी इनकम हो जाए। और मैं, क्योंकि देखो मैं आपको क्लियर कर दूं, अभी तक वैसे कुछ इनकम नहीं आई है, बट जो भी आएगी मैं चैनल पे लगाऊंगा, ठीक है। पहले एक बार अच्छा सा स्टेबल हो जाए, मतलब आपको अच्छे मार्क्स लाने के लिए हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए भी, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए भी ट्राई करूँगा कि स्मार्ट बोर्ड वगैरह परचेज़ करूँ, जितनी भी इनकम आए अपनी भी बेशक इन्वेस्टमेंट लगानी पड़े, कोई दिक्कत नहीं है, बट मैं चाहता हूँ कि आपके अच्छे से अच्छे नंबर आए। तो वीडियो शेयर करा करो यार, दूसरों को बोल सको कि चैनल सब्सक्राइब करो, ठीक है। और नोट्स भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा GPLINK करके। GPLINK अगर ना ओपन हो तो आप TELEGRAM CHANNEL पे जा चले जाना, वहाँ पर बच्चे आपको सेंड कर देंगे, जिस बच्चे को आता होगा GPLINK से नोट्स डाउनलोड करना, ठीक है यार। सो चैनल को सब्सक्राइब करना, INSTAGRAM फेसबुक पे आप फॉलो कर सकते हो, ठीक है। नोट्स के लिए मैं आपको बता ही चुका हूँ। दूसरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, और यार नोटिफिकेशन बेल दबाना मत भूलना, ठीक है। बच्चे मेरे से शिकायत करते हैं कि सर चैनल सब्सक्राइब करने के बाद भी नोटिफिकेशन नहीं आती, वो दोस्त इसलिए क्योंकि आपने नोटिफिकेशन बेल नहीं दबाया, तो नोटिफिकेशन बेल दब, ज़रूर दबाना, ठीक है यार। सो नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टे ट्यून, नेक्स्ट चैप्टर के लिए स्टे ट्यून। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।